तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फिर से हमारे इस चैनल Jishan Ahmad में। और आज हम लोग आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी के अंदर जितने भी कॉलेजेस आते हैं इंजीनियरिंग कॉलेज, उसमें कंप्यूटर साइंस में एक सी लैंग्वेज पढ़ना होता है, उसी का हम लोग previous year question discuss करने वाले हैं। और वो भी previous year question में MCQ टाइप क्वेश्चन कि पिछले साल क्वेश्चन में किस तरह से MCQ पूछा गया था और उसका फाइनली सॉल्यूशन क्या है, क्योंकि कई बार क्वेश्चन रिपीट भी हो जाता है, तो MCQ को समझ लेना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए हम शुरू करते हैं वीडियो को। तो आपके सामने दो इमेजेस देख रहे होंगे, एक नंबर वन और दूसरा नंबर दो। ओके, तो यहाँ से हम सेकंड पेज से स्टार्ट करते हैं क्योंकि यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है 2018 लिखा होगा, ये 2018 का पेपर है। ओके, तो यहाँ पे नंबर वन क्वेश्चन दिया है कि which of these best describes an array, यानी एरे के लिए कौन सा स्टेटमेंट बेस्ट है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, मैंने यहाँ पे दे दिया है वन का ऑप्शन सेकंड हो जाएगा। ओके, एंड सेकंड दिया है कि how do you initialize an array in C, आप सी में एरे को किस तरह इनिशियलाइज करते हैं, तो इसका ऑप्शन आपका हो जाएगा दो का थर्ड। ओके, थ्री। एंड यहाँ पे थर्ड दिया है आपके पास कि when does the segmentation fault occur, तो यहाँ पे इसका जो आंसर होगा थ्री नंबर का वो आपका हो जाएगा थ्री का सेकेंड, थ्री का सेकेंड। एंड फोर नंबर कह रहा है कि what is the output of the program, तो यहाँ पे आपके सामने एक प्रोग्राम लिखा हुआ है, तो आप इसे सिस्टम पे भी रन करा के कर सकते हैं या फिर अपने से आप माइंड का यूज़ करके डायरेक्टली इसे इस इसके थ्रू जो आउटपुट आता है तो वो आप इसे कर सकते हैं। तो हम लोगों ने डायरेक्टली यहाँ पे लिख दिया है क्योंकि मैंने इसे सही तरीके से सॉल्व किया है और उसके बाद मैंने इसका आउटपुट लिखा है, तो आप लोग डायरेक्टली इसका देख सकते हैं। मैंने इसका लिखा है आंसर यहाँ पे फोर नंबर का फोर। ओके, तो यहाँ से फोर कितना है वन वन टू, ये आपका आंसर हो जाएगा। और फाइव नंबर कह रहा है कि what is the output of the following code, इस कोड के लिए आउटपुट क्या होगा, तो ये आउटपुट दिया हुआ है, तो इस कोड के लिए इस कोड के लिए आउटपुट आपका हो जाएगा प्रोग्रामिंग फिफ्टीन, यानी फाइव का थर्ड हो जाएगा। और सिक्स कह रहा है कि process of inserting an element in stock is called, तो ये फाइनल सा स्टेटमेंट है जिसे हम पॉप कहते हैं, पॉप। तो पॉप का हो जाएगा, तो सिक्स का आपका कितना हो जाएगा, सिक्स का फोर, यानी फोर। एंड उसके बाद कह रहा है सेवन नंबर की what is the output of the program, तो इस प्रोग्राम के लिए आउटपुट क्या होगा, तो इस प्रोग्राम में हमें दिया हुआ है कैर एस वन, तो कैर एस वन और प्रिंट भी हमें क्या करना है, एस वन ही करना है। तो सिंपल सा लॉजिकल जिसके पास थोड़ा सा भी नॉलेज होगा वो उसको यूज़ करके आसानी से इसके आउटपुट को देख सकता है। तो आपके पास किसको हो जाएगा जो कि थर्ड में है।
ओके, थर्ड में। और उसके बाद देख-, देखते हैं एट नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। एट नंबर क्वेश्चन है कि consider the, uh, following, uh, statement of C code. तो ये आपका गेट का क्वेश्चन है। आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी गेट के क्वेश्चन को भी रिपीट करता है सी लैंग्वेज में, तो काफ़ी टफ क्वेश्चन होता है। ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू काफ़ी, अ, इजी लेवल का क्वेश्चन नहीं समझा जाएगा, ये काफ़ी टफ होता है जो कि गेट में भी पूछा गया है। तो ये गेट का क्वेश्चन है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो थ्री होगा, floor log N plus two, ये आपका थ्री हो जाएगा। और नाइन नंबर कह रहा है कि the minimum number of comparison required to find the find the, uh, minimum and the maximum of hundred number. तो ये भी आपका गेट का क्वेश्चन है, तो इसका आंसर जो होगा वन फोर्टी एट होगा, यानी फोर, नाइन का फोर। एंड टेन नंबर कह रहा है कि what is the output of the following program. तो इस प्रोग्राम के लिए आउटपुट लिखना है हम लोग को, तो इसका जो आउटपुट होगा आपका सेकंड, अ, ऑप्शन हो जाएगा, A is equal to zero, B is equal to zero, C is equal to one, D is equal to zero. तो यहाँ पे मैंने इसका, अ, सेगमेंट लिख दिया है एमसीक्यू क्वेश्चन के लिए, जो इसी तरह फॉर्मेट आप एग्जाम में भी बनाइएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। पूरे लिखने की ज़रूरत नहीं एग्जाम में, बस वन का दो, दो का तीन, तीन का दो, इसी तरह करके हम लोग इसी तरह से लिखेंगे। ओके, और ये जो इमेज है आप, मैं इसके, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देने की कोशिश करूंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे और previous year question से रिलेटेड मैं न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी लाऊं, लॉन्ग आंसर क्वेश्चन भी लाऊं। इसके लिए मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग मुझे प्यार ज़रूर देंगे। ओके, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।